यूपी में निकाय चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही शिवपाल सिंह यादव फॉर्म में आ गए हैं। सूत्रों के हवाले से खबर है कि सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने शिवपाल सिंह यादव को निकाय चुनाव की कमान अंदर ही खाने सौंप दी है। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जहां एक ओर ट्रिपल इंजन की सरकार के साथ निकाय चुनाव को जीतने का दम भर रहे हैं, तो वहीं पूर्व सीएम मायावती ने भी हुंकार भरी है। कांग्रेस भी जन सत्याग्रह आंदोलन चला रही है। केजरीवाल और नीतीश कुमार भी निकाय चुनाव के बहाने यूपी में अपनी सियासी हैसियत नाप रहे हैं। मगर इन सब के बीच सियासत के पुराने माहिर शिवपाल सिंह यादव ने हर नगर पालिका में सपा का मेयर बनाने का बीड़ा उठाया है। मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद साथ आए अखिलेश शिवपाल की जोड़ी की ये पहली सियासी परीक्षा है। सियासत के जानकार इसे लोकसभा चुनाव के सेमीफाइनल के तौर पर भी देख रहे हैं कि जमीन पर किस पार्टी का कितना दबदबा जनता के बीच कायम है। सपा में निकाय चुनाव की रणनीति बनाने का जिम्मा एक तरह से सपा ने शिवपाल सिंह यादव को दे दिया है। शिवपाल और अखिलेश लगातार तमाम जिलों का दौरा कर रहे हैं। पश्चिम में जहां समाजवादी पार्टी का रालोद के साथ गठबंधन है, तो वहीं कई जगहों पर समाजवादी पार्टी ने अकेले अपने दम पर चुनावी मैदान में ताल ठोंकी है। अखिलेश यादव ने राष्ट्रीय और प्रादेशिक पदाधिकारियों की जिम्मेदारी तय कर दी है। वो खुद जिताऊ उम्मीदवारों का मूल्यांकन कर रहे हैं, तो उधर शिवपाल का पूरा फोकस समाजवादी पार्टी के परंपरागत वोट बैंक पर है, जिसमें उनकी कोशिश यादव, मुस्लिम और दलितों को साथ लाने की है, जिसका एक उदाहरण रायबरेली में कांशीराम की प्रतिमा के अनावरण समारोह में देखने को मिला था। जाति जनगणना का मुद्दा सपा लगातार उठा रही है। निकाय चुनाव सपा के लिए इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि पिछले चुनाव में सपा का कोई मेयर नहीं बन पाया था। ये चुनाव आगामी लोकसभा चुनाव का सेमीफाइनल भी है। शिवपाल की सारी ताकत बीजेपी को गहरे तक चोट पहुंचाने की है और इसके लिए सपा ने शिवपाल सिंह यादव को वाराणसी की जिम्मेदारी खास तौर पर दी है, जो कि पीएम मोदी का संसदीय क्षेत्र है। वाराणसी में मेयर के लिए जिन चार नामों को शॉर्टलिस्ट कर आला कमान के पास मेयर उम्मीदवारी के लिए भेजा गया, उसमें तीन शिवपाल के करीबी हैं। लखनऊ में भी जिन दो नामों को शॉर्टलिस्ट किया गया, वो दोनों भी शिवपाल के करीबी हैं। आज की तारीख में शिवपाल सिंह यादव के दफ्तर के बाहर सबसे ज्यादा भीड़ नजर आती है। लोग अपना बायोडाटा लेकर पहुंच रहे हैं। लंबे अंतराल के बाद जब यूपी में चाचा भतीजा साथ आए तो सपा के नए पुराने कार्यकर्ताओं में इस चुनाव को लेकर जोश नजर आता है। अब ये जोश नतीजों में कितना बदलेगा ये देखना बाकी है, लेकिन इतना तो तय है कि यूपी के सियासी पटल पर भले ये अखिलेश यादव की परीक्षा हो, मगर सपा के अंदर ये शिवपाल का इम्तिहान है। इस वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। साथ ही ऐसे और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करिए हमारा यूट्यूब चैनल aaj tak.